नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। सीजीटीटी छत्तीसगढ़ शिक्षक पात्रता परीक्षा 2022 का पाठ्यक्रम क्या है, कक्षा एक से पाँच तक अध्यापन के लिए पाठ्यक्रम क्या है, कक्षा छः से आठ तक अध्यापन के लिए पाठ्यक्रम क्या है, यह इस वीडियो में आपको बताया जाएगा दोस्तों। तो आगे आपको सीजीटीटी के लिए वीडियोस भी देखने हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप लिखिए सीजीटीटी वीडियोस। और यहाँ पे बताया जा रहा है पाठ्यक्रम यानी सिलेबस कि आखिर आपको पढ़ना क्या है सीजीटीटी 2022 के लिए। तो हर बार आप जो नया सीजीटीटी परीक्षा होने वाला है उसका सिलेबस ज़रूर देखा करें। तो चलिए देखते हैं इस बार सीजीटीटी 2022 का पाठ्यक्रम क्या है। सबसे पहले प्रथम पेपर, कक्षा एक से पाँच तक अध्यापन पात्रता हेतु जो पेपर होता है, जो नौ से बारह बज के पंद्रह मिनट तक होता है, वो होता है प्रथम पेपर, जो कि कक्षा एक से पाँच के लिए होता है। तो इसमें जो है पहला जो टॉपिक है या सिलेबस का जो पहला बिंदु है, पहला बिंदु जो है वो है बाल विकास और शिक्षा शास्त्र, यानी कि चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागॉजी। प्रश्न पत्र के इस भाग से 30 अंक के कुल 30 प्रश्न आते हैं दोस्तों। वीडियोस को शुरू से अंत अंत तक देखा करें दोस्तों, क्योंकि कई महत्वपूर्ण बिंदु आपको तभी पता चलेंगे। अगर आप स्किप करेंगे या फॉरवर्ड कर करके देखेंगे तो सभी चीज़ें आपको पता नहीं चल पाएंगी। बहुत सारी इंपॉर्टेंट बिंदुएं होती हैं। 2018 के समय भी बताया गया था, जब सब लोग वीडियोस में नहीं बताते थे ऐसी बातें, लेकिन आजकल आपको कई वीडियोस मिल जाएंगे। लेकिन इस चैनल में तब से ये सब चीज़ें बताई जा रही हैं जब आपको ऐसी चीज़ें भी लोग बताया नहीं करते थे, जो छोटी-छोटी चीज़ें होती थी, और ट्रिक्स भी होते हैं कुछ। तो देखिए फ़िलहाल के लिए जो हम सिलेबस पे आ जाते हैं, अपना मेन जो टॉपिक है, तो बाल विकास और शिक्षा शास्त्र जो, जो है वो है हमारा पहला बिंदु सिलेबस का। अब इसके अंदर इकाई एक है बाल विकास का परिचय, जहां से दोस्तों सात अंक के प्रश्न आएंगे। तो इतना अच्छी तरीके से सिलेबस में बता दिया गया है। तीस अंक के तीस प्रश्न तो आएंगे ही, लेकिन सात अंक के प्रश्न आपका इकाई एक बाल विकास परिचय से आएगा। तो इसके लिए वीडियोस आएंगे दोस्तों, ऑलरेडी वीडियो डले हुए हैं उसे भी देख सकते हैं, और नए वीडियो भी आएंगे दोस्तों। चाहिए तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिए सीजीटीटी वीडियो अपलोड कीजिए सर, ठीक है, या अपने सुझाव भी दे सकते हैं। तो दोस्तों बाल विकास परिचय के अंदर ये बिंदु दिए हुए हैं, जिसके अंतर्गत सात अंक के साथ प्रश्न आएंगे दोस्तों। तो विकास की अवधारणा, विकास की अवस्थाएं, गर्भावस्था, शैशवावस्था, प्रारंभिक व उत्तर बाल्यावस्था, किशोर अवस्था, शारीरिक, संज्ञानात्मक, सामाजिक, संवेगात्मक विकास, विकास को प्रभावित करने वाली बातें, प्रकृति एवं पोषण, निरंतरता एवं अनिरंतरता, प्रारंभिक एवं परवर्ती बात के अनुभव, बाल विकास की सामाजिक एवं सांस्कृतिक पृष्ठभूमि, बच्चों का अध्ययन, कुछ तरीकों से परिचय।
और इकाई दो में विकास के पहलू, वहाँ से भी सात अंक के साथ प्रश्न आएंगे। और उसके अंतर्गत जो बिंदु हैं उसके अंदर दो उपखंड हैं, का शारीरिक एवं गत्यात्मक विकास, शारीरिक नियंत्रण एवं एवं समन्वयन का विकास, खा संवेगात्मक एवं नैतिक विकास। और खा के अंदर थोड़ा विस्तार में और लिखा हुआ है, कुछ सामान्य सिद्धांत, शरीर के अंगों के अनुपात में बदलाव, ऊंचाई व वजन की वृद्धि, शारीरिक बनावट में बदलाव, नियंत्रण का विकास, स्थूल एवं सूक्ष्म संवेगात्मक विकास, नैतिक विकास, विद्यालय एवं घर का वातावरण, मित्र साथी समूह एवं वयस्कों के साथ संबंध, बाल विकास की सामाजिक एवं सांस्कृतिक पृष्ठभूमि, व्यक्तित्व का विकास एवं समाजीकरण। इकाई तीन, सीखना एवं संज्ञान का विकास, यहाँ से दोस्तों नौ अंक के नौ प्रश्न आएंगे। और इसके अंतर्गत जो बिंदु हैं उसे भी हम देख लेते हैं। सीखना क्या है और बच्चे कैसे सीखते हैं, विविध धारणाओं की समीक्षा, व्यवहारवादी, संरचनावादी, सामाजिक संकल्पनाएं, संज्ञान क्या है, बच्चों की सोच पर जीन पियाजे के विचार, ज्ञान निर्माण के तरीके, इस स्कीमा, सम्मिलन, समायोजन, व्यवस्थापन, संतुलीकरण। दोस्तों मैं बता रहा हूँ ये जो टॉपिक है यहाँ से आपका चार पाँच नंबर का निश्चित तौर पे आएगा, कंफर्म है। जीन पियाजे से एक ना एक प्रश्न तो आएगा ही, निश्चित है। और एक एक नंबर से ही तो लोग चूक जाते हैं, इसलिए वीडियोस आप देखा करें और अपने सुझाव डाउट कमेंट बॉक्स में लिखा करें। चलिए आगे देखते हैं। इसी में अगला बिंदु है किशोरों की सोच के लक्षण, मानसिक संक्रियाएं क्या हैं, शैशव अवस्था से किशोर अवस्था तक सोच का विकास व उसकी कड़ियां, संवेदी क्रियात्मक अवस्था, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था, पियाजे के सिद्धांतों का शैक्षणिक महत्व, लेव वेगोत्स्की, रचनावाद, निकट विकास क्षेत्र, इसके फोल्डिंग, शिक्षक की भूमिका, बच्चा एक समाधान करता तथा वैज्ञानिक अनुसंधान करता। कई बार सिर्फ इसी पे एक प्रश्न बन जाता है। बच्चों का वैकल्पिक अवधारणाओं को सीखना, सीखने की प्रक्रिया में बच्चों द्वारा की जाने वाली गलतियां, सीखने की प्रक्रिया का एक सार्थक पद है, इसे समझना, अभिप्रेरण और सीखना। इकाई चार है दोस्तों, सिलेबस के बिंदु एक के अंतर्गत इकाई चार, विशेष आवश्यकता वाले बच्चे यानी कि जो दिव्यांगजन कह सकते हैं। विशेष आवश्यकता वाले बच्चों से अभिप्राय क्षति, अपंगता एवं अक्षमता, विभिन्नताओं में समानता, विशेष आवश्यकता वाले बच्चों के साथ कार्य, ज्ञान और शिक्षा क्रम, शिक्षा क्रम की जरूरत, शिक्षा क्रम की अवधारणा, पाठ्यक्रम की अवधारणा, शिक्षा क्रम निर्माण की समस्याएं, शिक्षा क्रम के चुनाव के आधार, शिक्षा का अधिकार अधिनियम दो हज़ार नौ, शिक्षकों की भूमिका एवं उत्तरदायित्व, बाल अधिकार। तो यहाँ से शिक्षा का अधिकार से एक न एक प्रश्न निश्चित रूप से आएगा। दिव्यांगजन से तो यहाँ पे आ, आ, मैं आपको आने वाले वीडियोस में ये भी बताऊंगा कि आप बाल विकास शिक्षा शास्त्र के जो प्रश्न हैं उसके चार विकल्प हैं, तो उसमें से चुनाव कैसे करना है, किस तरह से उत्तर देना है, ताकि आप तीस नंबर में से कम से कम पच्चीस से तीस तक आप पा सकें या बीस के ऊपर तो पा ही सकें। ठीक है, अब दोस्तों सिलेबस का बिंदु दो, भाषा एक हिंदी, और बिंदु तीन होगा भाषा दो अंग्रेजी। दो भाषा होता है जिसको पूछा जाता है छत्तीसगढ़ शिक्षक पात्रता परीक्षा में, ठीक है। तो विशेष ध्यान दें, एक होता है भाषा एक हिंदी और भाषा दो होता है अंग्रेजी। बहुत लोगों को डाउट है क्या संस्कृत भी हम ले सकते हैं, नहीं, इसमें संस्कृत का ऑप्शन नहीं है। भाषा एक हिंदी अनिवार्य है, भाषा दो अंग्रेजी अनिवार्य है दोस्तों। तो इसे ये है सिलेबस का बिंदु दो। तो यहाँ से भी तीस अंक के तीस प्रश्न पूछे जाते हैं और यहाँ भी अच्छे से दिया हुआ है इकाई अनुसार। तो इससे तैयारी करने में आपके लिए सहूलियत है, क्योंकि यहाँ पे बता दिया गया है कि तीन अंक के जो प्रश्न हैं वो इकाई एक वर्ण विचार से आएंगे। वर्ण विचार के अंतर्गत अक्षर, स्वर, व्यंजन, अनुस्वार एवं अनुनासिक ध्वनियाँ, लिंग, वचन आदि, संधि, संधि विच्छेद, स्वर संधि, व्यंजन संधि, विसर्ग संधि, ये सब में से तीन अंक निश्चित रूप से आपका बनना चाहिए या तीन अंक के प्रश्न इन विषय से आएंगे। जरूरी नहीं, देखिए यहाँ पे कई विषय हैं, संधि भी है और व्यंजन और उसके फिर व्यंजन है, स्वर है, अक्षर है। तो हो सकता है कि जो लिखा है प्रत्येक टॉपिक से प्रश्न ना आए और किसी एक टॉपिक से दो प्रश्न दे दे या तीन प्रश्न दे दे, लेकिन इन जो जो यहाँ लिखा हुआ है वहाँ से तीन प्रश्न निश्चित तौर पे आएगा, ये तो कंफर्म है। इकाई दो से चार अंक के प्रश्न आएंगे दोस्तों, और चार अंक के प्रश्न आपके शब्द विचार, शब्द रूप, शब्द रचना, स्रोत के आधार पर शब्दों के वर्ग, तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशी, अर्थ के आधार पर शब्द भेद, पर्यायवाची शब्द, विलोम शब्द, अनेकार्थी शब्द। तो इतने में से चार अंक के प्रश्न आएंगे, निश्चित है, कंफर्म है। यहाँ लिखा हुआ है कि चार अंक का आपका यहाँ से आएगा। यही है सिलेबस का फायदा और ये वीडियो देखने का एक आपको लाभ मिल सकता है कि ये आपको बताया जा रहा है कि चार अंक आपका इस इकाई से आएगा, तो इसको आप तैयारी करें। अब देखते हैं इकाई तीन शब्द रचना, यहाँ से भी चार अंक के प्रश्न आएंगे दोस्तों, देख सकते हैं, जिसमें उपसर्ग, प्रत्यय, समास, समास के भेद, अनेक शब्दों या वाक्यांश के लिए एक शब्द, ये जो टॉपिक अभी बोला गया है उसी में से चार अंक के चार प्रश्न आएगा। तीन अंक के प्रश्न जो है इकाई चार, पद व पद भेद, संज्ञा, संज्ञा के प्रकार, कारक चिन्ह, सर्वनाम, विशेषण क्रिया, यहाँ से आएंगे। तो दोस्तों मैं एक चीज़ बता रहा हूँ, देखिए तीन अंक के तीन ही प्रश्न आना है, तो हो सकता है वो कारक चिन्ह से दो प्रश्न दे दे, एक प्रश्न विशेषण से दे दे, तो ये संज्ञा सर्वनाम से वो नहीं देगा, या फिर संज्ञा सर्वनाम से एक एक प्रश्न दे दिया और क्रिया से एक दे दिया, तो यहाँ से नहीं देगा। तो इतना तो श्योर है कि इन टॉपिक को पढ़ोगे तो बेकार नहीं जाएगा, क्योंकि तीन अंक यहाँ से आएगा। लेकिन ज़रूरी नहीं कि प्रत्येक टॉपिक से एक एक प्रश्न आ जाए, हो सकता है किसी टॉपिक से दो प्रश्न दे दे और किसी टॉपिक से एक भी प्रश्न ना दे।
अगला है वाक्य परिचय। यहाँ से भी तीन अंक के तीन प्रश्न आएंगे, वाक्य के अंग, वाक्य के भेद, पदक्रम। उसके बाद है चार अंक के चार प्रश्न, इकाई छः रचना, जिसमें मुहावरे, लोकोक्तियाँ, अपठित गद्यांश। दोस्तों ध्यान दें, मुहावरे लोकोक्तियाँ से आपका दो या एक प्रश्न निश्चित सौ प्रतिशत पूछा ही जाएगा। और अपठित गद्यांश आएगा, वहाँ से एक या दो नंबर का या दो नंबर तीन नंबर का पूछा जा सकता है। उसके बाद तीन अंक के प्रश्न आपके इकाई सात से आएगा, इकाई छः और इकाई सात, इकाई आठ और इकाई नौ, ये जो तीन इकाई है पाठ्यक्रम का बिंदु दो भाषा एक हिंदी से, वो आपके डी एड बी एड से रिलेटेड है दोस्तों। तो जो डी एड बी एड कर चुके हैं वो समझेंगे ये तीनों इकाई को, क्योंकि ये डी एड बी एड करने वाले जो परीक्षार्थी हैं वो इन चीज़ों को अपने डी एड बी एड में पढ़े होते हैं। तो पहला है इकाई सात का बच्चों की भाषाई विकास की प्रक्रिया, जहाँ से तीस तीन अंक के तीन प्रश्न हैं। भाषा विकास के चरण, बच्चे स्कूल आने से पहले क्या क्या सीख कर आते हैं, बच्चे भाषा कैसे सीखते हैं, स्कूल आने वाले बच्चों में भाषा सीखने की प्रक्रिया के गुण, बच्चों की भाषा सीखने की क्षमता। इकाई आठ में बच्चों में भाषाई क्षमता एवं उनका विकास, तीन अंक के तीन प्रश्न। पढ़ना क्या है, अर्थ निकालने की प्रक्रिया, भाषा अर्थ ग्रहण करना एवं अर्थ निर्माण, भाषा सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना और इसका अंतः संबंध। उसके बाद मूल्यांकन, इकाई नौ, तीन अंक के तीन प्रश्न। भाषा में मूल्यांकन क्यों एवं उसकी प्रकृति क्यों, भाषा भाषा क्षमता के आकलन के संभावित तरीके, भाषा सीखने, लिखने एवं पढ़ने की प्रक्रिया में गलतियों की भूमिका। तो ये तीन जो इकाई है दोस्तों, विशेष तौर पे डी एड बी एड करने वाले परीक्षार्थी समझ सकते हैं। और ये कुल मिला के नौ अंक के प्रश्न ये तीन इकाई से आएंगे दोस्तों। अब देखते हैं हम अगला बिंदु सिलेबस का। सिलेबस का अगला बिंदु है बिंदु तीन और इसमें भाषा दो अंग्रेजी। तो यहाँ भी दोस्तों तीस मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, आप तीस मार्क्स, तीस अंक के तीस प्रश्न पूछे जाएंगे दोस्तों। अब इसके अंतर्गत ए दिया है, बी दिया है, मान के चलिए ये यूनिट वन है ए और ये यूनिट टू है। यूनिट वन से पंद्रह अंक के पंद्रह क्वेश्चन, यूनिट टू से भी पंद्रह अंक के पंद्रह क्वेश्चन। अब इस यूनिट वन में कंप्रहेंशन के अंतर्गत unseen prose, unseen prose passage पूछा जाएगा, जहां से सात अंक के साथ प्रश्न कंप्रहेंशन से होंगे, चार अंक के चार प्रश्न ग्रामर से रिलेटेड और चार अंक के चार प्रश्न वोकेबुलरी से संबंधित। और ये सब पूछा जाएगा अनसीन, दो अनसीन प्रोज पैसेज आएंगे, दो अनसीन प्रोज पैसेज आएंगे, जहां से सात अंक के साथ प्रश्न कंप्रहेंशन रिलेटेड होंगे, चार अंक के चार प्रश्न ग्रामर रिलेटेड और चार अंक के चार प्रश्न वोकेबुलरी रिलेटेड होंगे। इसी प्रकार पंद्रह अंक के पंद्रह प्रश्न जो हैं वो डी एड बी एड के विद्यार्थी या परीक्षार्थी समझेंगे, क्योंकि ये पूरा पॉइंट आप डी एड बी एड में पढ़े होते हैं। ये है पेडागॉजी ऑफ लैंग्वेज डेवलपमेंट और लैंग्वेज यहाँ पे है इंग्लिश। तो यहाँ भी आप देख लीजिए, बहुत अच्छे से मार्क्स मार्क यहाँ पे दे दिया गया है, कितने मार्क के क्वेश्चन होंगे उस टॉपिक से। तो इससे बहुत ही सहूलियत होगा आपको तैयारी करने में। तो देख सकते हैं, पहला लिखा है लर्निंग एंड एक्विजिशन, यहाँ से एक मार्क का नंबर आएगा। दूसरा है प्रिंसिपल्स ऑफ लैंग्वेज टीचिंग, यहाँ से भी एक नंबर का, मतलब इस टॉपिक से एक प्रश्न आपका सौ प्रतिशत आना ही है। उसके बाद है role of listening and speaking, function of language and how children use it as a tool, दो marks. Critical perspective on the role of grammar in learning a language for communicating ideas verbally and in written form, one mark. Challenges of teaching language in a diverse classroom, language difficulties, error and disorders, two marks. Language skills, four marks. विशेष ध्यान दें, चार नंबर के जो प्रश्न हैं, चार नंबर के चार प्रश्न हैं वो लैंग्वेज स्किल्स से आएंगे। Evaluating language comprehension and proficiency, speaking, listening, reading and writing, two marks. Teaching learning materials, text book, multimedia materials, multilingual resource of the classroom, one mark. Remedial teaching से वन मार्क। सिलेबस का अगला बिंदु है बिंदु चार। इसमें दोस्तों गणित के प्रश्न पूछे जाएंगे, जो कि तीस अंक के तीस प्रश्न होंगे और जो प्रश्न होगा गणित का उसका स्तर होगा कक्षा दसवीं तक का। चूँकि ये कक्षा एक से पाँच तक के लिए है, पेपर एक है, तो बारहवीं पास वाले जो हैं पेपर एक के लिए और सहायक शिक्षक के लिए पात्र होते हैं, बशर्ते डी एड हो और टी टी पास हो। तो टी टी की परीक्षा दिलाने के लिए डी एड चाहिए, आपका फाइनल ईयर में होना चाहिए या फिर आप कंप्लीट कर चुके हों और आपका बारहवीं पास, बारहवीं पास है तभी तो डी एड करेंगे। तो दसवीं स्तर का गणित पूछा जाता है और तीस अंक के तीस प्रश्न गणित का अनिवार्य रहता है। इसमें ऑप्शन नहीं है कि गणित चुने या सामाजिक विज्ञान चुने। इसमें जो पेपर वन है कक्षा एक से पाँच वाला, उसमें गणित अनिवार्य रहता है। तो इसमें यूनिट वन यानी कि इकाई एक और इकाई दो दोस्तों आपका डी एड बी एड से रिलेटेड है, इकाई एक और दो। और चौदह नंबर जो है गणित का जो दोस्तों चौदह नंबर, सात और सात चौदह नंबर जो है डी एड बी एड से संबंधित ही रहेंगे। ये वैसे प्रश्न नहीं होंगे जैसे अन्य, जैसे पटवारी छात्रावास अधीक्षक में जैसे पूछे जाते हैं, वैसे प्रश्न नहीं होंगे। ये चौदह अंक के चौदह प्रश्न, ये आपकी डी एड बी एड से रिलेटेड प्रश्न होंगे गणित के अंतर्गत, क्योंकि डी एड बी एड में गणित पढ़ते हैं आप लोग, उसमें कुछ अलग तरह का सिलेबस होता है, अलग तरह का प्रश्न उत्तर होता है, वो सब पेडागॉजी होता है। तो देख सकते हैं यूनिट वन में गणित की प्रकृति के अंतर्गत गणितीय विचार किस तरह विकसित होते हैं, गणित का स्वरूप, गणितीय तरीके से सोचना, अमूर्तिकरण, विशिष्टीकरण और व्यापकीकरण।
सात अंक के साथ प्रश्न। और इकाई दो, गणित सीखना, सिखाना व आकलन, सीखने का मॉडल बनाना, सीखना यानी रटना, बैंकिंग मॉडल, सीखना यानी प्रोग्रामिंग, सीखना यानी समझ का निर्माण, शिक्षण की प्रचलित प्रथाएं, कक्षा में रचनावाद आकलन, अमूर्त सोच का विकास, अवधारणात्मक व प्रक्रियात्मक ज्ञान। इकाई तीन से अब वो तो चौदह अंक का वहाँ से हो गया, यूनिट वन, यूनिट टू, इकाई एक और इकाई दो से, जो कि डी एड बी एड से ही रिलेटेड है। अब इकाई तीन में बाकी जो नॉर्मल सामान्य गणित होता है दसवीं स्तर तक का सोलह अंक का वो पूछा जाएगा दोस्तों। तो तीन दशमलव एक में दशमलव प्रणाली के अंतर्गत मीट्रिक प्रणाली, लंबाई, क्षेत्रफल, आयतन, द्रव्यमान, समय के माप। तीन दशमलव दो संख्याएं, पूर्ण, सम, विषम, अभाज्य, विभाज्य, आरोही, अवरोही क्रम, स्थानीय मान। तीन दशमलव तीन साधारण भिन्न एवं दशमलव भिन्न, भिन्नों की परस्पर तुलना, इसके नियम, दशमलव भिन्न को साधारण भिन्न में बदलना। तीन दशमलव चार संख्यात्मक व्यंजकों का समीकरण, व्यंज-, व्यंजक का सरलीकरण, बोडमास का प्रयोग। तीन दशमलव पाँच वर्गमूल, वर्गमूल निकालने की विधियाँ, गुणनखंड व भाग विधि, दशमलव वाले संख्याओं का वर्गमूल निकालना। तीन दशमलव छः महत्तम समापवर्तक और लघुत्तम समापवर्तक, महत्तम समापवर्तक और लघुत्तम समापवर्तक क्या है, इससे संबंधित समस्याओं के हल हेतु सूत्र। तीन दशमलव सात औसत, औसत निकालने की विधि, प्रतिशत, प्रतिशत का अर्थ, प्रतिशत को दशमलव और दशमलव को प्रतिशत में बदलने की विधि। तीन दशमलव नौ साधारण ब्याज, साधारण ब्याज क्या है, इससे संबंधित प्रश्नों के सूत्र। तीन दशमलव एक शून्य लाभ तथा हानि, क्रय विक्रय मूल्य, लाभ हानि, इन्हें प्रतिशत व रुपयों में व्यक्त करना। तीन दशमलव एक एक अनुपात व समानुपात के नियम, अनुपात समानुपात साधारण नियम। तीन दशमलव एक दो चाल समय दूरी, चाल समय दूरी निकालने का सूत्र। तीन दशमलव एक तीन एकिक नियम, समय कार्य मजदूरी। तीन दशमलव एक चार क्षेत्रफल एवं परिमाप। तीन दशमलव एक पाँच आयतन, ठोस की मापें, लंबाई चौड़ाई व ऊंचाई, घन व घनाभ आयतन। तीन दशमलव एक छः समय। तो देखा जाए तो सोलह अंक का गणित का ये जो भाग है, यहाँ बहुत सारे टॉपिक हैं, तो गणित के बहुत सारे प्रश्न बन सकते हैं, जिसके लिए वीडियोस आएंगे दोस्तों। तो लाइक कीजिए इस वीडियो को, शेयर कीजिए, SUBSCRIBE कीजिए लाल कलर का SUBSCRIBE बटन दबाकर और बेल का चिन्ह दबा के रखिए, ताकि आने वाले वीडियोस आपको मिल सकें। सी जी टी ई टी 2022 की तैयारी आप कर सकें और ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज़ आएंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस आएंगे और ज़्यादा से ज़्यादा आपको फ़ायदा मिल सकेगा दोस्तों। पाठ्यक्रम का अगला जो बिंदु है वो है बिंदु पाँच, पर्यावरण अध्ययन, जो कि आखिरी बिंदु है सिलेबस का, पाठ्यक्रम का आखिरी बिंदु है कक्षा एक से पाँच तक के अध्यापन पात्रता हेतु, मतलब प्रथम पेपर के लिए। यहाँ से भी तीस अंक के तीस प्रश्न आएंगे दोस्तों। तो आपको पता ही है कि जो आपका प्रश्न पत्र होगा वो कुल एक सौ पचास अंक का होगा और एक सौ पचास प्रश्न पूछे जाएंगे दोस्तों। अब एक प्रश्न और है जिसका उत्तर आपको बीच में बताया जाएगा।
तो सबसे पहले देख लेते हैं पर्यावरण अध्ययन के अंतर्गत इकाई एक में स्वयं के पर्यावरण को समझना। पर्यावरण क्या है, पर्यावरण के घटक, सामाजिक, आर्थिक, प्राकृतिक, सांस्कृतिक पर्यावरण के घटकों की अंतःक्रियाएं, आज के संदर्भ में पर्यावरण के प्रमुख सरोकार, बच्चों के दृष्टिकोण से पर्यावरण की रोचकता। यहाँ से इकाई एक से तीन अंक के प्रश्न पूछे जाएंगे, तीन अंक के तीन प्रश्न। इकाई दो पर्यावरण के बारे में बच्चों की समझ, चार अंक के चार प्रश्न आएंगे और ये भी डी एड बी एड में हम पढ़ते हैं पर्यावरण, उससे रिलेटेड प्रश्न होंगे। बच्चे की समझ, बच्चे का दृष्टिकोण, पाँच से सात व आठ से चौदह वर्ष के बच्चों की पर्यावरण के बारे में समझ कैसे पता करें, बच्चा पर्यावरण के बारे में क्या क्या जानता है, बच्चे कैसे सीखते हैं, आवाज़ और अनुभव सीखने में समाज और वयस्क की भूमिका। इकाई तीन पर्यावरण अध्ययन क्यों पढ़ाएं, तीन अंक के तीन प्रश्न आएंगे। पर्यावरण अध्ययन पाठ्यक्रम के सरोकार, अवधारणाओं का बनना, प्राथमिक स्तर पर सामाजिक अध्ययन की अवधारणाएं, कौशल क्या है, कौशलों का विकास। इकाई चार पर्यावरण अध्ययन का शिक्षण शास्त्र, चार अंक के चार प्रश्न। तो सभी विषय का शिक्षण शास्त्र होता है, गणित शिक्षण शास्त्र, अंग्रेजी शिक्षण शास्त्र, हिंदी शिक्षण शास्त्र, वैसे ही पर्यावरण शिक्षण शास्त्र डी एड बी एड में हम पढ़ते हैं। विज्ञान शिक्षण, सामाजिक अध्ययन शिक्षण, कक्षा कक्षा में शिक्षण कार्य, चित्रों को पढ़ना, बच्चों द्वारा बनाए गए चित्रों को समझना, दिन रात और ऋतुओं को समझना, समय नापना, नक्शे पढ़ना समझना, ये आएगा इकाई चार से चार अंक के चार प्रश्न। इकाई पाँच पर्यावरण अध्ययन व कक्षा कक्षा की गतिविधियाँ, चार अंक के चार प्रश्न। गतिविधि क्या है, प्रयोग सामग्री का संकलन, कक्षा कक्षा में गतिविधि का आयोजन और संगठन, छोटे छोटे प्रयोग चर्चाएं, क्षेत्र भ्रमण, सर्वे, प्रोजेक्ट, पुस्तकालय सीखने के संसाधन के रूप में मूल्यांकन, अच्छा कक्षा कक्ष। इकाई छः परिवार, परिवार से रिलेटेड प्रश्न जो है चार अंक के चार आएंगे, जिसके अंतर्गत आपसी संबंध, एकल एवं संयुक्त परिवार, सामाजिक बुराइयां, बाल विवाह, दहेज प्रथा, बाल श्रम, चोरी, दुर्व्यसन, नशाखोरी, धूम्रपान और इनके व्यक्तिगत, सामाजिक और आर्थिक दुष्परिणाम। तो देखो यहाँ बाल विवाह लिखा है तो बाल विवाह से संबंधित प्रश्न पूछ लेगा, ये कब लागू हुआ, या बाल विवाह निषेध कानून कब लागू हुआ, दहेज निषेध कानून कब लागू हुआ, या इनके जो पुराने समय में जिन्होंने इसका विरोध किया, आवाज़ उठाया, इस तरह से कई प्रश्न बन सकते हैं। इकाई सात पर्यावरण का मतलब सिर्फ ये नहीं होता पेड़ पौधे और बस, बहुत सारी चीज़ें आती हैं पर्यावरण के अंतर्गत। अपने शरीर की देखभाल, इकाई सात से चार अंक के चार प्रश्न आएंगे। अपने शरीर की देखभाल, शरीर के बाह्य अंग और उनकी साफ सफाई, शरीर के आंतरिक तंत्रों की सामान्य जानकारी, संतुलित भोजन की जानकारी और इसका महत्व, सामान्य रोग, अंतरा आंत्रशोथ, amoebiasis, meta haemoglobin, anaemia, fluorosis, malaria, dengue, उनके कारण और बचाव के उपाय, टीकाकरण, पल्स पोलियो अभियान। इकाई आठ पारिस्थितिकी तंत्र, चार अंक के चार प्रश्न यहाँ से पूछे जाते हैं, जिसमें पारिस्थितिकी तंत्र की संरचना, जैविक अजैविक घटक, खाद्य श्रृंखला, खाद्य जाल, पदार्थों का चक्रण पूछा जाएगा। चार अंक के चार प्रश्न इतने टॉपिक में से आएंगे, तो चार अंक आराम से आप यहाँ से ले सकते हैं, क्योंकि खाद्य श्रृंखला को अच्छे से देख लीजिए, खाद्य जाल को देख लीजिए, पदार्थों का चक्रण देख लीजिए, पारिस्थितिकी तंत्र को थोड़ा देख लीजिए, और वहाँ से चार अंक के चार प्रश्न निश्चित रूप से आप बना पाएंगे।
तो दोस्तों 1 से 5 का सिलेबस आपको बताया गया है, उसमें पाठ्यक्रम के अंतर्गत 5 बिंदु हैं 1 से 5 तक, और उस 5 बिंदु के अंदर और उसके उपखंड हैं, उसको भी आप देख चुके हैं। इस तरह से आप अच्छे से तैयारी कर सकते हैं। आगे इसके लिए आपको वीडियोस चाहिए दोस्तों तो चैनल को SUBSCRIBE कीजिए, शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप, फेसबुक, टेलीग्राम में लाइक कीजिए, कमेंट बॉक्स में लिखिए दोस्तों, ताकि आपके लिए CGTET 2022 के लिए आपके लिए वीडियोस आ सकें, आपके ट्रिक्स आपको बताया जा सके और आपको कुछ क्वेश्चन है तो वो भी आपको उत्तर देकर आपको सहायता किया जा सके। धन्यवाद।